नमस्कार, Tiru kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे dry fruit roll. Dry fruit roll की रेसिपी बहुत ही आसान है और इसमें हम बिल्कुल भी चीनी का यूज़ नहीं करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हमने खजूर ली है, खजूर के अंदर से हमने सारे सीड निकाल दिए हैं और हमने इसको कट कर लिया है। और काजू लिए हैं, बादाम लिया है, अंजीर लिया है और ग्रेप्स लिया है, सूखा ग्रेप्स, और सूखा Coconut है जिसको हमने छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है। ये मगजतरीज है और पिस्ता और खसखस, और हमने Milk लिया है और थोड़ा कंडेंस Milk और घी। सबसे पहले एक बड़ी कढ़ाई में हम घी ऐड करेंगे। हम बारी बारी सारे ड्राई फ्रूट को हल्का हल्का रोस्टेड करेंगे। इससे क्या होगा, हमारे ड्राई फ्रूट है इसकी नमी चली जाएगी और एक क्रंची हो जाएंगे। और अगर हमें ये रोल या dry fruit laddu जो भी हम बनाएंगे उसको अगर स्टोर करना है तो ये ज़्यादा दिन तक ठीक रहता है। आप ये dry fruit roll one month के लिए स्टोर कर सकते हो, ये ख़राब नहीं होता है अगर हमने सारे ड्राई फ्रूट रोस्टेड करे हुए हैं। अब हम इसमें बादाम ऐड करेंगे। ऐसे ही हम सारे ड्राई फ्रूट अच्छे से रोस्टेड कर लेंगे। हमने एक के जी ड्राई फ्रूट लिए थे और डेढ़ के जी खजूर लिए थे। खजूर के हमने सारे सीड निकाल के छोटे छोटे पीस में कट कर लिए थे। अगर आप चाहे तो मिक्सर में भी इसको पीस कर ले सकते हैं खजूर को। तो हमने काजू और बादाम को रोस्टेड कर लिया है। अब हम इसमें पिस्ता ऐड करेंगे। पिस्ता अच्छे से रोस्टेड हो जाए उसके बाद हम इसमें Coconut ऐड करेंगे। Coconut को भी हमने छोटे छोटे पीस में कट कर लिए थे। Coconut को हम निकाल के इसके अंदर हम अंजीर ऐड करेंगे।
अंजीर जैसे हल्का सा रोस्टेड हो जाए, इसके बाद इसके अंदर हम किशमिश ऐड करेंगे, सूखा ग्रेप्स। ये dry fruit roll बहुत ही healthy है। आप चाहे तो इसको फास्ट में भी खा सकते हैं, diwali के टाइम मिठाई में भी आप बना सकते हैं, karwa chauth के लिए भी आप बना सकते हैं, दशहरा के लिए भी बना सकते हैं। ये dry fruit roll सभी फेस्टिवल के लिए अच्छा रहता है। अब वही घी में हम खजूर ऐड करेंगे। सारे ड्राई फ्रूट हमारे रोस्टेड हो गए हैं। अब खजूर को हमें एकदम मावे जैसे फॉर्म में लाना है, इसके लिए टाइम लगेगा, तो हम लो फ्लेम पे इसको पंद्रह से बीस मिनट तक ऐसे ही चलाएंगे। अगर हमने इसको मिक्सर में पीस लिया होता, इसके अंदर दूध ऐड करके पीसना होता है तो थोड़ा कम समय लगता, लेकिन हम ऐसे ही चलाते चलाते ही इसके मावे के फॉर्म में ट्रांसफ़र करेंगे। काफ़ी हमारा खजूर गल गया है, अभी इसको टाइम लगेगा। अब हमने इसमें दूध ऐड कर दिया है। इसको फिर से लो फ्लेम पे ही चलाएंगे। आप चाहे तो इसमें और भी दूध ऐड कर सकते हैं। ये dry fruit roll खासकर सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो हमारा खजूर काफ़ी गल गया है। अब इसके अंदर हम Conden Milk ऐड कर देंगे। आप चाहे तो Conden Milk ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आती है, इसलिए मैंने दो टेबलस्पून इसमें Conden Milk ऐड किया है। इसकी कोई ज़रूरत नहीं, अगर आपको अच्छा लगता है तभी आप ऐड करना। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे ताकि अच्छे से गल जाए। हमने गैस बंद कर दिया है। अब हम सारे ड्राई फ्रूट को छोटे छोटे पीस में कर देंगे। हम मिक्सर में नहीं करेंगे, मिक्सर में करने से एकदम पाउडर फॉर्म में आ जाएगा, हमें ये नहीं चाहिए, इसलिए हमने एक प्लास्टिक बैग में भर के ऊपर से ऐसे पीट पीट के छोटे छोटे टुकड़े करे हैं।
और बादाम और काजू को ऐसे ही करेंगे हम, और पिस्ता को। बहुत ही अच्छा छोटा छोटा पीस होता है इसका। अब हम पिस्ता को भी ऐसे ही कर लेंगे। ऐसे ही हम तीनों ड्राई फ्रूट को कर लेंगे। बाकी ड्राई फ्रूट को छोटे पीस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने इसको पहले से ही छोटे पीस में कन्वर्ट कर लिया था। और एक प्लास्टिक पे हमने घी लगा के रख दिया है। अब हम जो हमने खजूर का मावा बनाया था उसको देखेंगे। इसको हमने ढक के इसलिए रख दिया था ताकि ये अच्छे से गल जाए। अब हम फिर से गैस ऑन करके लो फ्लेम पे फिर इसको हम चलाएंगे। थोड़ी देर के लिए इसको हम ऐसे ही चलाएंगे, ये अच्छे से गर्म हो जाए। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा घी ऐड करेंगे, दो चम्मच। इसको हम फिर से चलाएंगे, जैसे एकदम मावा हो जाए, लूज हो जाए, तब हम इसके अंदर ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। अगर आप चाहे तो थोड़ा और ज़्यादा खजूर ले सकते हैं। एकदम मावा के फॉर्म में हो गया है और एकदम लूज भी हो गया है। अब इसके अंदर हम ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। बारी बारी हम सारे ड्राई फ्रूट इसके अंदर ऐड कर देंगे। बादाम और खजूर ऐड कर दिया है हमने। अब इसके अंदर बाकी सारे ड्राई फ्रूट भी ऐड करेंगे। हम पिस्ता और खसखस ऐड नहीं करेंगे, वो हम ऊपर से ऐड करेंगे। और इसके अंदर हमने मगजतरी के बीज ऐड नहीं किए हैं, क्योंकि ये मेरे बच्चों को पसंद नहीं है, इसलिए मैंने इसमें ऐड नहीं किए हैं। आप चाहे तो इसमें ऐड ज़रूर कर सकते हैं। ये मैंने लिए थे स्टार्टिंग में क्योंकि मुझे ऐड करना था, फिर मैंने इसको अवॉइड कर दिया है।
तो सारे ड्राई फ्रूट हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसको हम थोड़ा ये मावा जो बनाया है वो एक प्लेट में ले लेंगे। बहुत अच्छे से बन गया है, अब ये खुलेगा नहीं। एक प्लेट में हम घी लगा के इसको थोड़ा अलग ले लेंगे, क्योंकि हम इसके बर्फी के शेप में पीस बनाएंगे और बाकी का जो मावा बचेगा इसका हम रोल बनाएंगे। और इसको हमें गरम गरम ही शेप देना है। अगर आप लड्डू बनाना चाहते हैं या तो बर्फ़ी का शेप बनाना चाहते हैं या तो रोल बनाना चाहते हैं, गरम गरम ही इसको हमें करना है। तो हमने एक प्लेट में जो लिया था उसको अच्छे से दबाकर सेट कर लिया है। अब हम इसका अच्छे से रोल बनाएंगे दूसरे जो बचे हैं उसका। तो वो प्लास्टिक के ऊपर ही रख के हमें अच्छा सा रोल बनाना है, छोटा या बड़ा साइज आपको रोल की जो पसंद है। इसको अच्छे से दबा दबा कर बनाना है ताकि जब हम इसके पीसेस बनाएं तो ये खुल ना जाए और अच्छा सा शेप बने और दिखने में भी बहुत अच्छा लगे। इसके ऊपर हम पिस्ता ऐड करेंगे और प्लेट में भी हम ऊपर से ही पिस्ता ऐड करेंगे। अब हम इसके ऊपर खसखस ऐड कर रहे हैं और इसको हम फिर से घुमाएंगे ताकि जो खसखस और पिस्ता है वो अच्छे से इसके ऊपर चिपक जाए। अब इसको हम ऐसे फोल्ड करके थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। अब हम एक प्लेट में ऊपर खसखस ऐड करेंगे और इसका पीस बना लेंगे। छोटे छोटे पीस में इसको कट कर लेंगे। आप चाहे तो अभी इसके पीस बना सकते हैं, कट कर सकते हैं, नहीं तो ये ठंडा होने के बाद भी अच्छे से इसका कट हो जाएगा। मैंने एक बार गरम गरम इसको कट कर लगा दी है। जब ठंडा हो जाए तो अच्छे से ये निकल आए। अब हम ये रोल को ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसको हमें फ्रिज में तीन चार घंटे के लिए रखना है और उसके बाद ही इसके पीसेस हम करेंगे। ये रोल को हम एक एल्यूमिनियम फॉइल फॉइल पे सेट करेंगे। इसके अंदर रख के इसका रोल बना के फ्रिज में हम तीन चार घंटे के लिए छोड़ देंगे।
इससे क्या होगा कि इसका जब हम कट लगाएंगे तो बहुत ही अच्छे से ये कट हो जाएगा और इसका शेप भी बहुत अच्छा आएगा। गरम-गरम अगर हम कट लगाएंगे तो ये रोल खुल जाएगा। तो इसका रोल करके हम फ्रिज में रख देंगे इसको। आप चाहे तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं, नहीं तो तीन से चार घंटे के लिए हम इसको रखेंगे। तो इसको हम फ्रिज में रख देंगे। अब हम तीन चार घंटे के बाद इसका पीस बनाएंगे। और प्लेट में तो हमने ऑलरेडी कट लगा दी थी, तो ये अच्छे से सेट भी हो गया है। अब इसको हम निकालेंगे। बहुत ही अच्छे से इसके पीस बन गए हैं। अब हम जो हमने रोल बनाया था वो खोल के इसमें हम कट लगाएंगे। ये ठंडा होने से इसका शेप बहुत ही अच्छा आएगा और कट भी अच्छा से लगेगा। अब इसको हम एकदम पतले पतले शेप में कट करेंगे। इससे हमारा थोड़ा अच्छा नहीं हो रहा है तो हम थोड़ी सी बारीक वाली नाइफ लेंगे और इससे कट करेंगे। इससे झट से हो जाएगा और बहुत ही अच्छा शेप आएगा। तो ऐसे ही हम सारे रोल के कट लगा देंगे। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.